हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज हम बात करेंगे फ्लैक सीट्स यानि अल्सी की वन अफ दो सूपर फूट्स अवेलबल इन दा मार्केट अल्सी में आपको बहुत सारे नुट्रिशन्स मिल जाएंगे जैसे फाइबर ओमेगा-3 फैटी एसेड प्रोटीन काप्स फैट बिटमिन वन बिटमिन बी वन बी टू कैल्सियूम आइरण मैगनेशियूम फॉस्फोरूस पोटेशियूम और काफी सारे लेकिन फाइबर और ओमेगा-3 आपको काफी अच्छी मात्रा में मिल जाएगा आए जानते हैं हल्सी को अपने डेली रूटीन में शामिल करने के कुछ फाइदे नमबर एक गुट फो ब्रेइन एंड हाट फ्लैक सीट हमारे दिमाग और दिल को जवान बनाए रखता है क्योंकि इसमें ओमेगा-3 होता है जो ब्रेइन और हाट को फंक्शन करने में मदद करता है और हाट अटेक और पार कीपस फेक्स स्कीन यंगर जी हाँ यह हमारे चेहरे के तौचा को जवान बनाए रखता है जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे फेक्स की स्कीन फैट से बनी होती है जिसमें ओमेगा-3 फैटी असिद काफी योगदान करता है अगर आप यंग दिखना चाहते हैं तो स्टार्ट इ लूज़ वेट विद फ्लैक्सिक्स जी हां सई सुना आपने अलसी आपके बढ़ते वजन को कम कर सकता है क्योंकि इसमें फाइवर काफी अच्छी मातरा में होता है और इसलिए यह आपको बार-बार भूक नहीं लगने देता और आप इस टमक को भरा-भरा फील करते हैं नमबर चार रिडूसेज तरिस्क ऑफ कैंसर एक इस्टडी में पाया गया कि अलसी कैंसर के खत्रे को कम करता है क्योंकि इसमें लिगनिम्स नाम का एक निउट्रिशन पाया जाता है जो कैंसर से लड़ने में हेल्प करता है नमबर पांच इंप्रूव डाइजेशन हम सभी अपने पेट के तकलीफों से परशान रहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपका डाइजेशन काफी अच्छा हो और आपका खाया हुआ आपके शरीर में लगे तो फ्लैक्सी का इस्तमाल जरूर कीजिए अलसी आपके राजिस्टिफ सिस्टम को अच्छे से काम करने में मदद करता है और इस्टमक से वेस्ट निकाल के पेट को अच्छे साफ करता है यह सब तो हो गए फ्लैक्सीट के फायदे आए जानते हैं इसको आखिर यूज कैसे करें अपने डाइट में खाय कैसे आप इसको पीस कर एक चमच अलसी पानी के साथ ले सकते हैं इसको ग्राइइंड करके रख लेें और डाल सबजी या दई के ऊपर एक चमच छड़क कर खा सकते हैं और ग्रांडेट फ्लेक्सीट को आप सैलेट के साथ मिक्स करके भी खा सकते हैं फ्लेक्सीट की आप चटी मना कर खा सकते हैं जो काफी अची होती है काफी टेस्टी होती है और फ्लेक्सीट को खाने का एक और तरीका है जो फ्लेक्सीट को आप भून कर उसको गुड के साथ ख अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना बिलकुल ना बोले थैंक्स फर वाचिंग